Hello everyone, welcome to Quant Study. इस वीडियो में मैंने दो टॉपिक्स कवर किए हैं, एक तो लैंड रिफॉर्म्स ऑफ J&K और एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। बेसिकली मैं आपको रिवाइज करवा रहा हूँ इन टॉपिक्स को, तो वीडियो पूरी देखिएगा, बहुत अच्छे से समझाया मैंने। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
एंड हाँ, ये हमारा Facebook का पेज है, प्लस ये क्लोज ग्रुप है Facebook का। आप ये दोनों जगह पर ज्वाइन कर लो ताकि इस रिक्रूटमेंट की फॉर्म फिलिंग की डेट्स एंड अपडेट्स आपको मिलती रहे। प्लस आप में से बहुत लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अगर आपको पसंद आ रहा है जो मैं पढ़ा रहा हूँ तो आप सब्सक्राइब करो और वो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर प्रेस करना। अगर कुछ आपका डाउट है या फिर कुछ भी क्वेरी है तो इंस्टा पर मैं एक्टिव रहता हूँ, आप मुझे वहाँ पर भी पूछ सकते हैं। चलिए अब शुरू करते हैं।
J&K के लैंड रिफॉर्म्स को पढ़ने से पहले हमें J&K की थोड़ी हिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी ताकि हम समझ सके कि क्या रीजंस थे कि लैंड रिफॉर्म्स को लाना पड़ा, कौन से ऐसी वजहें थी जिन्होंने प्रेशर बिल्ड किया कि लैंड रिफॉर्म्स लाए जाएं। तो एक नज़र हम मारेंगे J&K की हिस्ट्री पर। सबसे पहले हम देखेंगे द फेमाइन ऑफ 1831। बेसिकली फेमाइन होता क्या है? फेमाइन इज किसी चीज़ की कमी हो जाना। जब भी किसी चीज़ की कमी हो जाती है हम उसको कहते हैं फेमाइन, किसी चीज़ की स्कारसिटी हो जाना, कमी हो जाना, ठीक है। The famine of 1831 occurred under Sher Singh, ठीक है। जब शेर सिंह यानी कि सिंह डायनेस्टी का रूल चल रहा था, ये तब की बात है, ये तब का फेमाइन है, तब की कमी हुई थी किसी चीज़ की। और वो किस चीज़ की कमी थी? वो कमी थी खाने की, ठीक है। फसल तबाह हो गई थी और वो इसीलिए हुई थी क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिशें हुई थी कश्मीर में, ठीक है। फ्लड्स आ गए थे, एक्सेसिव रेनफॉल की वजह से वहाँ हैवी तबाही हुई थी, क्रॉप सारे ख़त्म हो गए थे, फसल सारी बर्बाद हो गई थी। तो इससे क्या हुआ था, जो 8 लाख पॉपुलेशन थी उस समय कश्मीर की, वो सीधा 2 लाख पे आ गई थी, यानी कि 6 लाख लोगों की डेथ्स हुई थी। और इतनी ज़्यादा डेथ्स, इतनी ज़्यादा डेथ्स किस वजह से हुई थी? सिर्फ खाने की वजह से हो गई थी, ठीक है। अगर आज भी हम हिस्ट्री पढ़ते हैं और ये डिटेल पढ़ते हैं कि यार 6 लाख लोग एक साथ मर गए थे, तो दिल बैठ जाता है ऐसी चीज़ें पढ़ के। दूसरा जो फेमाइन अकर हुआ था वो 1864 में हुआ था, जब महाराजा गुलाब सिंह का रूल चल रहा था, डोगरा डायनेस्टी का। इसमें भी बहुत ज़्यादा क्रॉप्स तबाह हो गए थे और रीज़न हर एक का कॉमन सा रीज़न है कि कश्मीर में बहुत ज़्यादा बारिशें हुई थी, एक्सेसिव फ्लड्स आए थे, ठीक है। इसमें हुआ क्या था कि जो गुलाब सिंह की जो गवर्नमेंट थी उन्होंने ऑर्डर किया था कि चावलों को बहुत ज़्यादा मात्रा में लाया जाए पंजाब से और यहाँ लोगों को दिया जाए सस्ते दामों पे, ताकि यहाँ जितनी भी जो भी पॉपुलेशन है, जो भी नुकसान है वो कम हो सके।
ठीक है। नेक्स्ट जो था फेमस फेमाइन वो था 1877 का। The great famine of 1877 up to 1879, यानी कि दो साल चला था पूरे। अब हुआ क्या था, हम जानते हैं कि कश्मीर की हिस्ट्री है कि वहाँ पे फेमाइंस आते रहते हैं, इन द सेंस कि जब एक्सेसिव बारिश हो जाती है तो फसलें तबाह हो जाती हैं, ठीक है। They didn't usually occur due to scarcity of water but in fact as a result of floods, excessive rain and heavy rainfall, ठीक है। जैसे हमने पीछे पढ़ा कि ये पानी की कमी की वजह से नहीं होता बल्कि एक्सेसिव रेन की वजह से यहाँ पे तबाही होती है। The famine of 1877 lasted for 2 years and no part of the valley remained unaffected. ये दो साल चला था पूरे और हर जगह इसकी तबाही देखने को मिली थी वैली में, कोई भी जगह इसके अनइफेक्टेड नहीं रही थी, हर जगह इसकी तबाही देखने को मिली थी। हुआ क्या था, अगस्त में बारिशें शुरू हुई थी, पाँच महीने लगातार बारिशें चली और जनवरी में जाके ये बारिशें बंद हुई। इन बारिशों के दौरान छोटे अर्थक्वेक्स भी हमें देखने को मिले। अब रीज़न, अब इसकी वजह से क्या हुआ कि जो वहाँ के क्रॉप्स थे वो फिर से हमेशा की तरह तबाह हो गए, ठीक है। और अब खाने की फिर कमी होगी। पॉपुलेशन जो श्रीनगर की थी, ये पर्टिकुलरली श्रीनगर की बात हो रही है, एक लाख सत्ताईस हज़ार थी उस समय और गिर के कितनी रह गई, साठ हज़ार। खाली one fifth of the population of Kashmir could survive this famine, ठीक है। कश्मीर की खाली वन फिफ्थ यानी कि खाली बीस परसेंट कश्मीरी लोग यहाँ पे बच पाए थे इस, इस फेमाइन के कारण, ठीक है, इस कमी के कारण खाने की खाली वन फिफ्थ, ट्वेंटी परसेंट लोग ही बच पाए थे। Radical land reforms were the key to Sheikh Abdullah's towering influence on Kashmir. Sheikh Abdullah का जो बढ़ता हुआ इन्फ्लुएंस था कश्मीर में, वो किसकी वजह से शुरू हुआ था? वो इन लैंड रिफॉर्म्स की वजह से शुरू हुआ था। अब लैंड रिफॉर्म्स के बारे में पहले जानना ज़रूरी है, तभी आप समझ पाएंगे कि शेख अब्दुल्ला का यहाँ क्या रोल था और इस चीज़ की वजह से, इस लैंड रिफॉर्म्स की वजह से वो एक तरीके से मसीहा बन गए थे कश्मीर के लोगों में। तो अब लैंड रिफॉर्म होता क्या है? बेसिकली लैंड रिफॉर्म में क्या होता है कि यहाँ पे लॉज बनाए जाते हैं एक ओनर डिसाइड करने के लिए लैंड का, ठीक है। इसमें यूजुअली क्या होता है कि जो गवर्नमेंट की लैंड पड़ी हुई है, जो किसी पर्पस के लिए नहीं है, किसी के काम नहीं आ रही, तो उसको एग्रीकल्चर पर्पस के लिए दिया जा सकता है, या फिर मोर पावरफुल बंदे के पास अगर वो लैंड है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे महाराजाओं के पास ओनरशिप थी लैंड की, तो उनसे लेके आम आदमी को लैंड की ओनरशिप दे देना, ये इस लैंड रिफॉर्म का मेजर मोटिव था, ठीक है। तो ये इसके ऊपर टेक्स्ट है, आप इसे पढ़ सकते हैं। मेजर मोटिव यही था कि जो लैंड की ओनरशिप है वो एक्सट्रीम पावरफुल लोग जो ज़मींदार हैं या जो महाराजा खुद हैं उनसे लेकर एक आम आदमी को देना, जो एक्चुअली वहाँ पे काम कर रहा है उसको देना, ठीक है।
अब इस टेक्स्ट में भी यही समझाया गया है कि जब महाराजा हरि सिंह ने 16 मार्च को 1846 को कश्मीर खरीदा था 75 लाख में, ठीक है, ब्रिटिश से, ईस्ट इंडिया कंपनी से, तो तब J&K कम्प्लीटली जो बनता था वो 90% जो था वो एग्रीकल्चर स्टेट था, ठीक है। इवन 1947 से जो 90% यहाँ पे रोज़गार था या लोग रह रहे थे वो एग्रीकल्चर ही कर रहे थे यहाँ पे, ठीक है। तो कंप्लीट फोकस कहाँ पर हो गया, एग्रीकल्चर में। अब ये जो लैंड रिफॉर्म है ये यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो गया था, क्योंकि मेजर लोग जब काम ही एग्रीकल्चर कर रहे हैं तो ये लैंड रिफॉर्म उन सब की ज़िंदगी बदलने वाला था। होने क्या वाला था कि जो लैंड है वो उनके खुद के नाम पे होने वाली थी, जो आज तक कभी उन्होंने सोचा भी नहीं था कि उनके नाम पे अपनी ज़मीन होगी, वो होने वाला था अब उनके साथ। अब हम पढ़ेंगे कि लैंड रिफॉर्म्स ने J&K में क्या चेंजेस लाए थे। The farmer of Kashmir in general did not have any rights in the land as the ownership was directly vested in the state representative by the Dogra monarchy and this position continued in 1931. अब हुआ क्या था कि जो कश्मीर के फार्मर्स थे उनके पास कोई भी राइट्स नहीं थे प्रॉपर्टी के। ये हमने पहले भी पढ़ा कि जो मेन पावर थी वो किन के पास थी, महाराजाओं के पास थी और उनके गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के पास थी। सारी ज़मीनों की जो ओनरशिप थी वो उनके पास थी। कश्मीर के लोगों के पास जो फार्मर्स थे वहाँ पे उनके पास कुछ भी नहीं था। लेकिन ये 1931 तक ही चल पाया। उसके बाद आ गई नेशनल कॉन्फ्रेंस, जिन्होंने ये मूवमेंट शुरू की जो है लैंड रिफॉर्म्स, ठीक है। इस मूवमेंट के कारण ही शेख अब्दुल्ला 1948 में प्राइम मिनिस्टर बने थे। इसी के कारण वो उस वक्त कश्मीरी लोगों के दिल में बसे थे, उनके मसीहा बने थे। तो अब इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या थे हम ये डिस्कस कर लेते हैं। तो इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स पांच थे, ठीक है। Abolition of big land concentration, zamindari system, जो भी गवर्नमेंट ने अपने पास लैंड रखा हुआ है बहुत ज़्यादा तादाद में, जो हाई ऑफिशियल्स महाराजा बैठे हुए हैं उनके अंडर है वो लैंड, वो ख़त्म किया जाए, ठीक है। Abolition of absolute land concentration, एक ही के पास सारा लैंड होना ये सही नहीं है, लोगों को दिया जाए, जो लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं उनको दिया जाए। Transfer of land to actual tillers, जो वहाँ पे दिन रात हार्वेस्ट कर रहे हैं, क्रॉप्स बना रहे हैं, फसल उगा रहे हैं, उनके लिए उनके नाम पे ये लैंड होना चाहिए, ना कि उनके जो यहाँ पे कुछ भी नहीं कर रहे हैं। Distribution of surplus land to landless labour, ठीक है। सरप्लस लैंड, क्योंकि गवर्नमेंट के पास क्या होता है, यूजुअली ऐसी लैंड होती है जो किसी काम नहीं आ रही होती, सिर्फ पड़ी हुई होती है, तो उनको भी दिया जाए एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए, उन लोगों को दिया जाए जिन्होंने, जिनके पास कोई लैंड नहीं है, जो किसी पे काम नहीं कर रहे थे, उनको वो दी जाए ताकि एग्रीकल्चर भी बढ़े यहाँ का। और कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग, यानी कि ये जो होल्डिंग है लैंड के ऊपर, इन सबको ख़त्म किया जाए। इन ऑल इन पांच का ऑब्जेक्टिव यही था कि जो गवर्नमेंट के पास, जो महाराजा के पास लैंड है, ठीक है, उसको एक आम आदमी तक दिया जाए, उसकी पावर, उसका ओनरशिप एक आम आदमी तक पहुंचाई जाए।
तो अब आता है the big landed estate abolition act of 1950। अब बेसिकली होता क्या है, जब शेख अब्दुल्ला प्राइम मिनिस्टर बनते हैं J&K के 1948 मार्च में, तो सबसे पहले वो उसी चीज़ को इम्पोर्टेंस देते हैं जिन्होंने उसको जिताई होती है, ठीक है। अब वो क्या है, the agenda of land reforms. Basically 1944 में जब सोपोर कन्वेंशन होती है तो अपने वो मैनिफेस्टो जो सामने रखते हैं, जिसका नाम वो रखते हैं द नया कश्मीर या द न्यू कश्मीर मैनिफेस्टो, तो उसमें वो साफ-साफ लिखते हैं कि हमारा एजेंडा है लैंड रिफॉर्म्स का, यानी कि हम वो लैंड जो एक आम आदमी जिस पे काम कर रहा है उसको उसका मालिक बना देंगे। तो ये जो चीज़ है ये लोगों में एक तरीके का विश्वास पैदा करती है उनके प्रति और उनको कश्मीर की लोगों का मसीहा बना देती है। अब होता क्या है, 30 जून 1951 में four lakh six thousand one hundred and ninety four canals की जो जगह होती है वो आम लोगों को बांट दी जाती है, डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाती है, ठीक है। तो ये था।
ओके, तो अब हम पढ़ेंगे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट्स के बारे में, जितने भी J&K में हैं वो सारे कवर किए मैंने इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं।
बेसिकली हमारी वीडियो का मोटिव ये है कि हम हर एक इम्पॉर्टेंट हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट को पढ़ें, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा कंसेप्ट बिल्ड करना भी ज़रूरी है। ध्यान से देखिएगा, हम बिल्कुल बेसिक लेवल पे पढ़ेंगे, ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाएंगे। यह है एक डैम, ठीक है, यह है पीछे रिजर्वायर। अब होता क्या है, डैम को एक ओपनिंग दी होती है यहाँ से, और यहाँ से पानी बहुत तेज़ी से नीचे गिरता है और नीचे होती है टरबाइन, ठीक है। क्या होती है? टरबाइन। जितनी ज़्यादा टरबाइन होंगी उतना बड़ा प्रोजेक्ट होगा। ये टरबाइन मूव करती है बहुत तेज़ी से और ये कनेक्टेड होती है किसके साथ? एक जनरेटर के साथ। जब ये मूव करती है तो ये जनरेट करती है क्या? इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, क्योंकि जनरेटर क्या करता है, इसके मूवमेंट को कन्वर्ट करता है किसमें? इलेक्ट्रिसिटी में। और ये जो पानी है ये क्या हो गया हमारे पास? हाइड्रो। ये हाइड्रो पावर दे रहा है और यहाँ से जनरेटर क्या कर रहा है? इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहा है। तो ये क्या बन गया? हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट बन गया। क्यों? क्योंकि पावर जनरेट हो रही है हमारे पास, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ी एक लाइव वीडियो से समझाता हूँ। ओके, ये एक एग्जांपल है। इसमें क्या हो रहा है, पीछे जो डैम है इसके पीछे रिजर्वायर है, ठीक है, पानी वहाँ स्टोर्ड है और जो एंट्री दी हुई है डैम की वहाँ से पानी निकल रहा है और नीचे टरबाइन को हिट कर रहा है, जिससे पीछे जनरेटर जो कनेक्टेड है वहाँ इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। मैंने मेन मेन रिवर पे जो पावर प्रोजेक्ट्स हैं उनको लेकर चला है, बिकॉज अगर आप ऐसे पावर प्रोजेक्ट्स को पढ़ेंगे तो वो आपको कंफ्यूज कर देंगे। तो हम क्या करेंगे, कौन सी रिवर पे कौन कौन से पावर प्रोजेक्ट्स की लिस्ट है पहले हम उनको देख लेंगे ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। और सबसे पहले हम शुरू करेंगे चिनाब रिवर से। चिनाब रिवर पे जितने भी पावर प्रोजेक्ट्स हैं वो सारे Chenab valley power project company ने बनाए हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत बार आता है कि ये प्रोजेक्ट्स किसने बनाए हैं। ये प्रोजेक्ट्स बनाए हैं चिनाब Valley power project company ने, ठीक है। Chenab valley power project company ने C V P P company ने बनाए हैं, ठीक है। और ये कंपनी किसने बनाई थी? ये कंपनी बनाई थी एन एच पी सी ने plus J K S P D C ने, ठीक है। एन एच पी सी हो गया national hydro electric power corporation, ठीक है। और जे के, जे के हो गया J N K state power development corporation, ठीक है। अब प्रोजेक्ट कौन कौन से बनाए गए हैं देखिए, देखिए एक बार, Salal hydro electric power project, Baglihar hydro electric power project, Dulhasti hydro electric power project और Ratle hydro electric power project. तो इसको थोड़ा डिटेल में स्टडी करते हैं। सबसे पहले देखते हैं Salal hydro electric power project को, ठीक है। इससे बेसिकली आपसे दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, हर एक से बेसिकली आपसे दो ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि हाइट कितनी हो सकती है और कैपेसिटी कितनी हो सकती है और ये किस रिवर पे है। रिवर तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि सब चिनाब रिवर पे हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। और ये है क्या, ये run of the river project है, ठीक है। Run of the river project क्या होता है, इसमें बेसिकली हम पानी को स्टोर नहीं कर सकते, ठीक है। इन शॉर्ट रनिंग वाटर से ही इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है इस केस में, ठीक है। नॉर्मली तो हम क्या करते हैं, डैम में पानी को स्टोर कर लेते हैं, ठीक है, और फिर उसको रिलीज करते हैं और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। लेकिन यहाँ पे अलग होता है। और ये होता क्यों है, क्योंकि हमने इंडस वाटर ट्रीटी साइन की हुई है, ठीक है, जो हमें अलाउ नहीं करती कि हम पानी को स्टोर कर सकें, ठीक है। हम 618 क्यूबिक मीटर से ज़्यादा पानी स्टोर नहीं कर सकते, ठीक है, क्यूबिक मीटर से ज़्यादा पानी स्टोर नहीं कर सकते। ये क्लॉज है इंडस वाटर ट्रीटी का। अगर आपने मेरी इंडस वाटर ट्रीटी की वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। नेक्स्ट प्रोजेक्ट जो चिनाब रिवर पे है वो है Baglihar hydro electric power project, ठीक है। इसकी हाइट कितनी है, इसकी हाइट है 144 और कैपेसिटी है 450, ठीक है। ये है run of the river project. और बेसिकली ये 450 क्या है, बगलिहार 1 और बगलिहार 2 की अलग अलग है 450, ठीक है। अगर पूछा होगा बगलिहार 1 की तो वो 450 है, 2 की पूछा होगा तो वो भी 450 है, लेकिन अगर कंप्लीट पूछा हुआ है तो इनकी कंप्लीट बनती है 900 मेगावाट। नेक्स्ट है हमारे पास Dulhasti hydro electric power project, ठीक है। ये है हमारे पास चंद्रा रिवर पे, ठीक है। चंद्रा रिवर क्या है, चिनाब की एक ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। और ये कंप्लीट हुआ था 2007 में। और ये है कहाँ पे, ये है किश्तवाड़ में, ठीक है। ये है किश्तवाड़ में। इसकी हाइट है 70 मेगावाट और इसकी कैपेसिटी कितनी है, 390 मेगावाट। नेक्स्ट है हमारे पास Ratle hydro electric power project, ठीक है। इसकी लेंथ कितनी है, इसकी लेंथ है, हाइट है इसकी 133 मीटर और कैपेसिटी इसकी 850 मेगावाट। काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है ये। और ये भी क्या है, run of the river project है। और कहाँ बन रहा है ये भी, ये बन रहा है किश्तवाड़ में, ठीक है। I guess ये 2011 में शुरू हुआ था, I am not sure about it, आप गूगल कर लेना। 2011 में वैसे शुरू हुआ था ये, और ये एक्सपेक्टेड है अराउंड 2019 एंडिंग नहीं तो 2020 तक ये कंप्लीट हो जाएगा।
अब ये हैं कुछ upcoming power projects Chenab river पे, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। ये जो अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं, टोटल आठ प्रोजेक्ट्स हैं और इनकी इंस्टॉल कैपेसिटी कितनी है, six three five two megawatt. Total capacity बता रहा हूँ, टोटल आठ के आठ के मिला के, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इन सब प्रोजेक्ट्स को जल्दी से जल्दी करने का ऑर्डर दिया है और इसके लिए नाइन बिलियन डॉलर, नाइन मैं लिख देता हूँ आपको, नाइन बिलियन डॉलर, और अगर इंडियन रुपी में देखें तो 567 बिलियन रुपीज़ अलॉट किए गए हैं, ठीक है। और इतनी कैपेसिटी है, ठीक है, इन प्रोजेक्ट्स की, ठीक है। अगर हम बात करें अब किरथाई वन और किरथाई टू, ये 390 मेगावाट का है, ठीक है, 390 मेगावाट का है। ये गुलाबगढ़ विलेज है किश्तवाड़ में, ये उधर है, ठीक है, गुलाबगढ़ विलेज है किश्तवाड़ में, ये दोनों प्रोजेक्ट उधर के हैं, ठीक है। 390 और 930 काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट हैं ये भी, ठीक है। अगला है पकल डल। पकल डल जो है ये हज़ार मेगावाट का प्रोजेक्ट है, ये पकल विलेज में है, काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है। अब ये जो दो प्रोजेक्ट है इनसे काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, काफ़ी बार क्वेश्चन आते हैं। ये किश्तवाड़ के प्रोजेक्ट है दोनों, ये इसलिए क्वेश्चन आते हैं क्योंकि कॉन्ट्रोवर्शियल रहे हैं काफ़ी, ठीक है। Kiru hydro electric power project का तो इनॉग्रल अभी हो भी चुका है, प्रधानमंत्री मोदी ने कर दिया था इसका इनॉग्रल, लेकिन ये दोनों ना काफ़ी बार क्वेश्चन में आते हैं क्योंकि ये कॉन्ट्रोवर्सी इसलिए थी इन पे क्योंकि काफ़ी लोगों के घरों को डिस्प्लेस किया गया था और उनको मुआवजा भी दिया गया था इनके लिए, तो इसके लिए इन, इन्हें काफ़ी बार क्वेश्चन में पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास बुरसर, ये 800 मेगावाट का है। उज प्रोजेक्ट ये 212 का है और सवाल कोटे, ठीक है, सवाल कोटे प्रोजेक्ट जो है ये 1856 का है और ये कहाँ पर है, ये भी इंपॉर्टेंट है काफ़ी क्योंकि आप देख सकते हैं सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है इनमें से, ये उधमपुर में बन रहा है, ठीक है, ये उधमपुर में बन रहा है। तो यहाँ पे ख़त्म हो गए हमारे चिनाब के प्रोजेक्ट, ठीक है। चिनाब रिवर पे जितने भी प्रोजेक्ट थे वो सारे हमने कवर कर लिए। नेक्स्ट है झेलम रिवर पे, ठीक है। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा। जितने भी एफर्ट्स हम डाल रहे हैं आपके लिए इन वीडियोस को बनाने के लिए, अगर आप लाइक करेंगे तो we'll feel a little motivated. Okay, Jhelum river पे दो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक है Uri hydro electric power station, एक है Kishan Ganga hydro electric power station. अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर किशन गंगा जो है वो किशन गंगा रिवर पे है, तो हाँ बिल्कुल वो किशन गंगा रिवर पे है, लेकिन किशन गंगा जो रिवर है वो झेलम की ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। किशन गंगा को हम इंडिया में किशन गंगा बोलते हैं और पाकिस्तान में इसे नीलम रिवर भी कहा जाता है। सबसे पहले बात करते हैं Uri hydro electric power project की। तो Uri hydro electric power project जो है वो बारामूला में बनाया गया है।
बारामूला जो कश्मीर की डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे बनाया गया ये। ये भी क्या है, run of the river project है। 2005 में ही स्टार्ट हुआ था और 2014 में ही कंप्लीट हुआ था। इस ये दो प्रोजेक्ट में डिवाइडेड है, उरी वन और उरी टू में। उरी वन की जो कैपेसिटी है वो 480 मेगावाट है। इसमें बेसिकली चार टर्बाइंस लगी हैं जो 120 ईच जनरेट कर रही हैं, और यहाँ पे दो लगी हैं जो 120 जनरेट कर रही हैं, और ये कितना है टोटल 240 मेगावाट का। नेक्स्ट जो प्रोजेक्ट है झेलम रिवर पे वो है Kishan Ganga hydro electric power project, ठीक है। इसकी लेंथ कितनी है, 37 मीटर का प्रोजेक्ट है और इसमें 110 मेगावाट की टरबाइन लगी है, तीन टरबाइन्स लगी हैं। टोटल कैपेसिटी इसकी कितनी बना देती है वो 330 मेगावाट, ठीक है। ये run of the river project है और ये है कहाँ पे, ये बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट है, बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। नेक्स्ट है इंडस रिवर। इंडस रिवर पे हमारे दो मेन प्रोजेक्ट्स हैं, एक है नीमो बास्को इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन और सेकंड है Chutak hydro electric power project. सबसे पहले बात करते हैं नीमो बास्को हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की। तो ये जो है ये ले में है, ठीक है। Alchi, A L C H I, Alchi village है वहाँ पे, वहाँ पर ये प्रोजेक्ट है, ठीक है, ले में। और इसमें 45 मेगावाट की कैपेसिटी है। इसमें तीन टरबाइंस लगी हैं जो 15 मेगावाट ईच जनरेट करती हैं और ये भी क्या है, run of the river project. Last है हमारे पास Chutak hydro electric power project, ठीक है। ये भी run of the river project है, ठीक है। और ये है कहाँ पे, ये है कारगिल में, कारगिल डिस्ट्रिक्ट जो है हमारी ये वहाँ पर है, ठीक है। ये रिवर है सुरू रिवर, और ये सुरू रिवर क्या है, ये एक ट्रिब्यूटरी है किसकी, इंडस रिवर की, ठीक है। और इसकी कैपेसिटी कितनी है, इसकी कैपेसिटी है 44 मेगावाट।
ओके, तो इस वीडियो से इतना ही। आई होप आपको सब समझ आया होगा। Thank you and God bless you all.